ठीक है। Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker. आज का जो वीडियो रहने वाला है Bsc 2nd year वालों के लिए थर्ड पेपर है फिजिकल Chemistry का। इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ हम आप लोगों के रह-, सामने रोजाना प्रेजेंट होते हैं। लगातार हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को Bsc 1st year, second year और थर्ड ईयर वालों के लिए ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल तीनों ही पेपर की इंपॉर्टेंट वीडियोस दी जाती हैं। तो आज का जो टॉपिक रहने वाला है Bsc 2nd year वालों के लिए फिजिकल Chemistry का है। टॉपिक है आज का सीसा रजत प्रावस्था नियम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है सीसा रजत प्रावस्था नियम, देख लेते हैं आज के टॉपिक को। तो हमारा जो टॉपिक है वो है सीसा रजत प्रावस्था नियम। देखते हैं, इम्पोर्टेंट है सीसा रजत प्रावस्था नियम। देखिएगा, सीसा रजत प्रावस्था नियम, एक साइंटिस्ट हुए थे विलाई एप्स, जिनको विलाई गिब्स के नाम से जाना जाता था। उन्होंने एक नियम प्र-, प्रतिपादित किया था जिसकी हेल्प से विषमांगी साम्य पर दाब, ताप व सांद्रण परिवर्तन के प्रभाव की जो भविष्यवाणी करनी थी वो कुछ हद तक पॉसिबल हुई। इनके अनुसार एक विषमांगी तंत्र की साम्यावस्था, यानी एक विषमांगी सिस्टम जो है, एक साम्यावस्था है, एक विषमांग, अ, विषमांगी साम्यावस्था में स्वतंत्रता की कोटियां तथा प्रवावस्थाओं, प्रावस्थाओं की संख्या का योग घटकों की संख्या धन दो के बराबर होता है। तो यहाँ पे इन्होंने दिया F plus P equal to C plus two. उन्होंने ये बताया कि जो साम्यावस्था होती है, ठीक है, साम्यावस्था में जो स्वतंत्रता की कोटियां होती हैं वो कोटियां और प्रावस्थाओं की जो संख्या होती है उनका योग घटकों की संख्या धन के बराबर होता है। जहाँ पे मान लीजिए, जहाँ पे C जो दिया हुआ है ये घटकों की संख्या है, P तंत्र में प्रावस्थाओं की संख्या है, ठीक है, P तंत्र में प्रावस्थाओं की संख्या है और जो C दिया हुआ है वो घटकों की संख्या है, आपका जो F है वो स्वतंत्रता की कोटियां हैं। तो यहाँ पे देखिए जो घटक दिए हुए हैं, घटक में देखते हैं <coughs> घटक स्वतंत्र रूप से परिवर्तनशील अवयवों की यानी फ्री, अ, पोजीशन में को, अ, फ्री पोजीशन में जो परिवर्तन होते हैं, परिवर्तनशील अवयवों की छोटी से छोटी संख्या जिसकी सहायता से तंत्र में विद्यमान प्रत्येक प्रावस्था के संगठन को सीधे गति से एक समीकरण से व्यक्त किया जा सकता है घटक कहलाता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आइस दिया हुआ है, ठीक है, ये है आपका आइस, ये है आपका वाटर, ओके, और ये है आपका वेपर, ओके। अब देखिए ये आपका जो वेपर है ये कंडीशन में है, गैस में है, वाटर है आपका ये लिक्विड फॉर्म में है, ओके, और जो आपका आइस है ये सॉलिड फॉर्म में दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे तीनों की अपनी अपनी प्रावस्थाएं अलग अलग हैं, ठीक है, और तीन यहाँ पे स्टेज दी हुई हैं आपकी। बर्फ है वो आपका ठोस है, जल है द्रव है, और बाष्प आपका वो एक गैस है। तो जो आ, कोई भी तंत्र सही, एक तंत्र में जो विद्यमान प्रावस्थाएं होती हैं उसके संगठन को सीधी गति से यानी सीधी एक समीकरण के द्वारा आप प्रस्तुत कर सकते हैं जो घटक कहलाते हैं, ठीक है, ठीक है, इनको क्या कहेंगे, घटक कहेंगे, ठीक। तो इन्हें आप एक सीधे इक्वेशन से शो कर सकते हैं। बर्फ यानी बर्फ की तीन प्रावस्थाएं होती हैं आपकी, बर्फ, जल, वाष्प, ठीक है। कंडीशन अलग अलग है। व्हेन जब ये आपका ठोस फॉर्म में होगा तो बर्फ होगा, जब लिक्विड होगा तो आपका जल होगा, और जब गैस होगा तो आपका द्रव फॉर्म में होगा, ठीक है। इसमें केवल एक घटक तंत्र है क्योंकि प्रत्येक प्रावस्था एक रासायनिक यौगिक H2O की है, ठीक है। वहाँ जो आपका जो घटक था वो केवल क्या था, केवल एक ही था, कौन, H2O। इस H2O से क्या क्या बना, देखिए एक सॉलिड भी बनकर तैयार हुआ, ठीक है, एक आपका लिक्विड भी बना, ठीक है, और एक आपका क्या बना, गैस बना, ठीक है। तीनों स्टेट्स अलग अलग हो गई, लेकिन घटक क्या था, घटक केवल एक ही था, क्या था, H2O, ठीक है। उसी की तीन प्रावस्थाएं थी, लिक्विड था, सॉलिड था और गैस था, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि सॉलिड है, कैल्शियम कार्बोनेट है सी ए सी ओ थ्री, तो यहाँ पे सी कैल्शियम ऑक्साइड है आपका और कार्बन डाइऑक्साइड। अब देखिए जो कैल्शियम ऑक्साइड है सी ए ओ, ये आपका सॉलिड है, और जो सी ओ टू है कार्बन डाइऑक्साइड है, ये आपकी गैस है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड आपका गैस में कन्वर्ट हो, जो आपका कैल्शियम कार्बोनेट होता है वो टू फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है आपका, एक तो सॉलिड में यानी कैल्शियम ऑक्साइड सॉलिड हो जाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो आपकी गैस स्टेज है, ठीक है। अब देखिए जो सीसा रजत तंत्र होता है, लेड सिल्वर सिस्टम जिसको बोलते हैं, तो इसमें दो घटक तंत्र हैं। प्रावस्था नियम समीकरण के अनुसार स्पष्ट होता है कि स्वतंत्रता की कोटि नहीं है तथा साम्यावस्था पर चार प्रावस्थाएं होती हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए साम्यावस्था पर चार प्रावस्थाएं हैं। अब वो किस तरीके से, देखिए P equal to C plus two minus F।
ठीक है, तो हम यहाँ पे मान लीजिए हम इसको लिख लेते हैं two plus two minus zero equal to four. ठीक है, क्योंकि प्रावस्थाएं जो हैं आपकी वो कितनी हैं, प्रावस्थाएं यानी साम्यावस्था पर कितनी प्रावस्थाएं बनेंगी, चार प्रावस्थाएं बनेंगी। ठीक है, तो ये जो आपका नियम है ये स्वतंत्रता नियम समीकरण है। ठीक है, स्वतंत्रता नियम समीकरण के अनुसार इस इक्वेशन को फॉर्म किया गया। यहाँ से देखिए जो आपका वक्र ए ओ दिया गया है, वक्र ए ओ का चित्र भी दिया गया है। इस चित्र की हेल्प से आप समझ लेते हैं। देखिएगा, यह रजत का हिमांक वक्र है तथा सीसे का कुछ मात्रा मिलाने पर परिवर्तन प्रकट कर, करता है। विभिन्न गलनांकों व सांद्रण के मध्य आरेख बनाने पर वक्र ए ओ प्राप्त होता है। बिंदु में तंत्र में सबसे कम ताप यानी सबसे कम ताप जो होता है वो आपका 303 डिग्री सेंटीग्रेड प्रकट करता है और एक ही स्थिर संगठन 2.4% एजी व 97.6% पीवी को प्रकट करता है। इसका गलन क्रांतिक यानी जो कंडीशन बनती है इसको गलन क्रांतिक बिंदु कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा ये जो आपका जो लाइन दिख रहा है ऊपर, ये आपका तापक्रम को शो करता है। ये जो आपका ले लाइन है ये आपके संगठन को शो करता है। तो गलन क्रांतिक ताप जो होता है आपका, यहाँ पे देखिए ये गलन क्रांतिक ताप को शो कर रहा है और इधर गलन क्रांतिक ताप प्लस ठोस पीवी। तो इस तरह से और यहाँ पे जो एक कंडीशन बनती है आपकी वो यानी तीन एक ट्रायंगल टाइप के बनते हैं, दो ट्रायंगल जिसमें एक में होता है द्रव ठोस पीवी और दूसरे में होता है द्रव सॉलिड एजी। तो यहाँ पे देखिए अलग अलग टेम्परेचर्स दिए हुए हैं। जो आपका द्रव सॉलिड्स बनता है, द्रव ठोस होता है पीवी, वो 327 डिग्री सेंटीग्रेड को रिफॉर्म करता है और आपका जो द्रव सॉलिड एजी बनता है वो 961 डिग्री सेंटीग्रेड को रिफॉर्म करता है। यहाँ पे अगर देखा जाता है दोनों का जो पॉइंट्स होते हैं 100% एजी और 0% आपका पीवी होता है, तो इधर कन्वर्ट हो जाएगा 100% एजी हो, सॉरी 0% एजी होगा और 100% आपके पीवी को शो ऑन करेगा। तो जो आपका एजी होता है वो twenty two point four percent रह जाता है और <coughs> 97.6% आपका पीवी होता है। तो इस तरीके से इस चित्र की सहायता से हम इस क्रांतिक ताप को समझ सकते हैं। इम्पोर्टेंट है आपका सीसा रजत प्रावस्था नियम जो था बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लगातार हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहती हैं। लगातार हमारे चैनल पर जुड़े रहने के लिए मोर thank you. हम फिर नई किसी वीडियो में उपस्थित होते हैं, तब तक देखते रहिए हमारा चैनल Paper Hacker.